हाई एवरीवन वेल्कम एक टो मैं चैनल सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दें आज का स्वेटर आपको बहुत ज्यादा पसंद आएकर डिजाइन देखें कितना प्यारा डिजाइन है बहुत ही सिंपल है बहुत अच्छा लगता है तो फलाल तो हमने हाप स्वेटर बनाया है अगर बाजू बनाना चाहते हैं तो मुझे कॉमेंट करके बताएं हम उसका वीडियो भी बहुत जल्द अपलोड कर देंगे तो साइज की बात करें एक्सल साइज है बहुत सारे कॉमेंट आते हैं कि अगर आपको 34-son size सैज बनाना है या फिर 32 बनाना है तो वह सारा हम इसी वीडियो में आपको बतादेंगे फिलाल तो यिए अगर हम इसको नापेंगे ना तो 19 इंच इसकी चोड़ाई है ठीक है और 23 इंच लंबाई है तो 19 इंच की चोड़ाई का मतलब होता है कि जो है चेश्ट साइज 40 और 38 चेश्ट वालों के आने वाला है तो चलिए भी स्टार्ट करते हैं बहुत ही प्यारा सा डिजाइन है आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सस्क्राइब कर दे तो इसके लिए हमने 11 नंब है अगर आप सेम साइज बरदमान की उन्प से बनाएंगे न तो अपका जो साइज है वो 36 और 34 साइज बनेगा आइफिंग और अपको इस चोटा साइज बनाना है तो फिलाल तो हम आगे का बताएंगे आपको बनाना तो इसके लिए हमने 45 चेन लिए है और 2 चेन एक्स्रा अब तीन चेन छोड़ के चौथी वाले में हम एक डबल क्रोस्या बनाएंगे इसके पास वाली चेन में एक डबल क्रोस्या बनाएंगे फिर एक इसके पास वाली चेन में बनाएंगे तो हमने 45 चेन आगे के साइड डाली है उपन है ना आगे से इसलिए 45 चेन डाली है और एक साइड में 45 है और एक साइड में 45 है टोटल अगर मिलाया जाए तो 90 चैन है ठीक है तो हम आपको दिखाते हैं फर्स्ट रो हम डबल क्रोस्या से कंप्लीट करेंगे जो दो दो करके फंदे निकालते हैं उसको डबल क्रोस्या बोलते हैं ठीक है तो जितनी भी चैन है हर चैन में एक डबल क्रोस्या बनाएंगे इस रो को ऐसे ही बनाना है अगर आपको छोटा साइज बनाना है तो आप 40 चैन डाले और छो सिंगल क्रोशय बनाया फिर इसके पास वाली चेन में एक सिंगल क्रोशय बनाया दो फंदे एक साथ निकालते हैं उसको सिंगल क्रोशय बोलते हैं तो इस रो को हम सिंगल क्रोशय से कंप्लीट करेंगे हमने पूरी रो complete का लिए single crochet से अब हम design बनाएंगे ठीक है तो design एक्दम simple है कोई भी इसको बना सकता है सबसे पहले हम एक, दो, तीन, चार चार chain लेके इसको घुमाएंगे और एक chain छोड़कर second बाले में एक double crochet बनाएंगे यहाँ पर ठीक है, अब इस बाले में हम दो बनाएंगे, एक और बापस इसी जगे एक और बना ली तो दो हो गई, total तीन double crochet हमारे पास हो गई एक chain में एक बनाई है और दूसरी chain में हमने दो बनाई है अब देखी, इस बाले में हम दो बनाएंगे और यहाँ पर एक बनाएंगे इस तरीके से आपको design दिखेगा, इस तरीके का ठीक है अब एक chain लेकर और यहाँ पर एक, दो तीन, तीन chain छोड़के चौथी वाली chain में डालेंगे, यह देखी तीन chain छोड़के इसमें डालेंगे, एक double crochet और इसमें हम दो बनाएंगे एक chain लेकर और इसमें हम दो बनाएंगे और इसमें एक बनाएंगे, यहाँ पर फिर से एक chain लेकर और तीन chain छोड़ेंगे एक, दो, तीन तीन chain छोड़के चौथी वाली में इसमें एक बनाएंगे और यहाँ पर दो से एक chain लेकर और यहाँ दो बनाएंगे और यहाँ पर एक बनाएंगे ठीक है इस तरीके से हमें डिजाइन बनानी है जब आप लोग बनाना स्टार्ट करेंगे तब आपके समझ आ जाएगा आप देखे फिर से हम एक chain लेकर एक, दो, तीन तीन chain छोड़ेंगे चौथी वाले में डालके एक डबल क्रोश्य बनाएंगे इसके पास वाले में दो बनाएंगे इसे एक chain लेकर इसके पास वाली chain में इसमें दो बनाएंगे यहाँ पर एक बनाया ठीक है तो इस row को हम ऐसे ही complete करेंगे फिर आगे आपको दिखाते हैं इस तरीके से हमारा design दिखेगा आपको तो हम पूरा इसी तरीके से बनाएंगे और last में आपको दिखाएंगे last में क्या करना है तो हमने इतना बना लिया अब देखे फिर से हम तीन चेन छोड़के चौथी वाली चेन में एक double crochet बनाएंगे यहाँ पर और एक इसके pass volume बनाएंगे यहाँ पर इस दो हमने दो चेन दिख रहे हैं तो हम दो double crochet यहाँ पर बना लेंगे ठीक है इस तरीके से बनाना है तो design की पहली row हमारी complete हो गई है कि design हमारी बनना start हो गई है अच्छा बटन पट्टी के फंदे हमने नहीं बनाएं वो हम बाद में बनाएंगे तो इस तरीके से हमने देखे बना लिया यहाँ पर अब दूसरी row कैसे बनानी है वो हम आपको दिखाते हैं तो दूसरी row बनाने के लिए दूसरी row के लिए देखे सबसे पहले हम एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस चेन लेकर अब देखिए जो हमने तीन चेन बीच में छोड़ी थी ना एक दो तीन बीच वाले में हम इसको डालके join करेंगे इसको इस तरीके से पकड़ेंगे और बीच वाले फंदे में तीन चेन छोड़ेंगे बीच वाले में इस तरीके से डालेंगे और slip stitch हमें करना है देखिए इस फंदे को निकाल के बापस इसमें से निकाल देया ठीक है फिर से हम दस चेन मिनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस इसको ले जाके बापस देके तीन चेन छोड़ी है बीच वाले में हम डालके सिलिप स्टेच हम जोइन करेंगे इस तरीके से ठीक है फिर से हम जोइन करने के बाद फिर से दस चेन बनाएंगे इस रोको हमें ऐसे ही बनाना है दस चेन बनानी है और सिलिप स्टेच जोइन करते जाना है देखें इसमें बनाएंगे जब आप लोग बनाना स्टार्ट करेंगे तब आपके अच्छे से समझ आ जाएगा अभी हो सकता है आपको टफ लग रहा है वाट यह बिल्कुल भी टफ नहीं है तो इसी तरीके से हम बनाते जाएंगे पूरी रो हमने कम्प्लीट कर लिए दिखिए फिर से यहां से 10 चेन बनाके इसको ले जाके हम यह लास्ट में यहां पर जोइन करेंगे इसके उपर पूरी रो हमारी बन गई है अब सेकंड रो हम आपको दिखाएंगे डिजाइन की तो सबसे पहले हमने 4 चेन बनाई है अब इस वाले चेन को यह चेन बनाई है हमने 10-10 इसको पकड़ेंगे इस तरीके से देखेंगे पकड़ेंगे हम और इसमें बीच में जो एक चिन का gap लिया ने बीच में इसमें डालेंगे और पहले 3 double circle से बनाएंगे एक दो तीन एक चिन और बापस इसी जगे तीन बनाएंगे एक दो और एक तीन ठीक है इस तरीके से बनाले अब फिर से एक चिन लेकर इसको पकड़ेंगे इस तरीके से इसको पकड़के इसमें पहले तीन डबल क्रोशिया एक दो तीन तीन डबल क्रोशिया एक चिन और बापस इसी जगे तीन बनाएंगे एक दो और एक तीन देखे इस तरीके से ठीक है फिर से हम एक चिन लेकर इस वाले डिजाइन को बनाएंगे यहाँ पर इस रो को हम ऐसे ही बनाएंगे फिर आगे आपको दिखाएंगे आगे क्या करना है देखे इस तरीके से पकड़ के इसमें बनाना है इस तरीके से पूरी रो कबलीट करनेरे देखे हमने इसको घुमाएंगे और यहां पर जो आपको यह नीचे वाला तार देख रहे हैं एक चेन लीती जो हमने यह देखिए नीचे वाला देख रहे हैं इसमें डालेंगे इसमें से निकाल दिया फिर से 10 चेन एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस फिर देखिए क्या करेंगे इसमें डालेंगे इस वालें तार में और सिलिप इस्टिज बनाएंगे देखिए इसी तरीके से पूरी रो बनानी है तो यह देखिए पूरी रो हमने बना ली है ठीक है अब देखिए क्या करेंगे पूरी रो हमारी बन गई है फिर से हम डिजाइन डालेंगे सिम्पल है बहुत सिम्पल सा डिजाइन है सबसे पहले हमने चार चेन बनानी है चार चेन बनाने के बाद फिर से जो चेन बनाई थी उसको पकड़ेंगे इस तरीके से और बीच में पहले तीन डेबल क्रोश है चेन बापस इसी जगे तीन डबल क्रोश है बनाएंगे देखिए ठीक है फिर से हम एक चेन लेकर इस वाले को पकड़ेंगे इसमें देखिए तीन डबल क्रोश है एक चेन और तीन डबल क्रोश है बनाने हैं इसी तरीके से हमें पूरी रो कंप्लेट करनी है देखिए फिर से एक चेन लेकर इसको पकड़ेंगे इसमें बनाएंगे यहाँ पर ठीक है तो इसी तरीके से पूरी रो बनाएंगे हम और ऐसा ही हमारा डिजाइन बनता जाएगा कुछ नहीं करना है हमें एक रो में 10-10 चेन बनाके जोइन करते जाना है दूसी रो में इस तरीके का डिजाइन बनेगा ठीक है आगे के साइड हमने 45 चेन डाली है पीछे के सा आपको थोड़ा लॉंग बनाना है तो आप 22 डिजाइन बना ले 24 बना ले फिलाल तो हम 20 डिजाइन इसी तरीके से बनाएंगे उसके बाद आपको गला घटाना बताएंगे तो देखे पूरी रो बनाने के बाद फिर से हमने 10 चेन बनानी है और बीच वाले फंदे में डालकर इसको slip stitch जोइन करना है दिखिए इसको इस तरीके से इसमें डालेंगे यहाँ पर और जोइन करेंगे इस जगे पर तो पूरी रो बनाने के बाद आगे आपको दिखाते हैं देखिए इसी तरीके से डिजाइन हमारा बनता जाएगा अभी हमारे पास तीन बार डिजाइन बना है हम टोटल बीस बार बनाएंगे फिर आपको दिखाते हैं यह देखिए हमने इतना बना लिया है आपको काउंट करके दिखा दे तो हमने कितनी डिजाइन बनाई है देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा यह देखिए अब हम गला घटान आपको बताएंगे गले पर कैसे कटिंग करने है तो गले पर ही हम फंदा घटाएंगे मुड़े हम नहीं घटाएंगे क्योंकि क्रोशा में इतना important नहीं होता है मुड़े घटाना और वैसे ही जब आप fitting की सिलाई देंगे तब आपका जो fitting देंगे ना तो आपको वैसा ही shape मिलेगा जैसा हम मुड़े घटाते हैं तब मिलता ह ठीक है अब देखिए अभी हिद तक हम क्या कर रहे ते पहले तीन डबल क्रोशा बना रहे थे वट आफ हम दो डबल क्रोशा बनाएंगे एक और यह दो डबल क्रोशा के बाद एक चिन लेनी है और बापस इसी जगे तीन बनानी है एक फंदा हमने कम कराएं देखिए एक दो बनाके फिर एक चैन फिर एक तीन बना ली तो एक फंदा हमने कम कर दिया ठीक है गले पर एक फंदा कम कर दिया फिर एक चैन लेके इसमें डिजाइन बनाएंगे पहले तीन डबल क्रोशा एक चैन और तीन डबल क्रोशा दिखे इसमें सेम बनाना है फिर एक चिन लेकर और आगे वाले डिजाइन जो है सारे हम एक से बनाते जाएंगे जैसे बना रहे थे सिर्फ गले वाले फंदे को ही हम कम करेंगे इसमें भी सेम डिजाइन बनाएंगे पहले तीन डबल क्रोश है बनाएंगे एक चेन और तीन डबल क्रोश है इस रो को हम ऐसे ही बनाएंगे फिर आगे आपको दिखाएंगे आगे क्या करना है इसकी अगली रो में हम क्या करेंगे 10-10 चेन लेकर आएंगे तो हमने पूरी रो कम्प्लीट कर ली है फिर हमने देखें यहां तक हम लेकर गए फिर यह 10-10 चेन की हमने डिजाइन बना ली यह देखेंगे अब फिर से हम गले की साइड आ गए है तो अब की बार हम देखें क्या करेंगे यहां पर सबसे पहले चार चेन बनाएंगे सबसे पहले चार चेन एक, दो, तीन, चार चार चेन बनाने के बद इसको घुमाएंगे और घुमाने के बद देखें इसको घुमा लिया और इसके अंदर हम तीन डबल क्रोस्या बनाएंगे देखिए यहाँ पर एक दो और तीन तीन डबल क्रोस्या बना लिया दो फंदे हमने कम कर दिये ठीक है अब एक चिन लेके इस डिजाइन को बनाएंगे यहाँ पर तीन डबल क्रोस्या एक चिन वो तीन डबल क्रोस्या बनाएंगे फिर से एक चिन लेकर यह देखिए तीन डबल क्रोस्या है फिर से एक चिन लेकर इसी तरीके से पूरा डिजाइन हम बनाएंगे इसमें बनाएंगे फिर इसमें फिर इसमें फिर इसमें ठीक है पूरा बनाने के बाद फिर हम दददस चेन वाली डिजाइन बनाएंगे और बापस इसी जगे फिर से आ गए दददस चेन वाला हमने बना लिया फिर से बापस इसी जगे आ गए है अब देखिए इस बार हम क्या करेंगे हमें चार चेन ले ली है इस बार हम ना इस फंदे को पूरा इस वाले डिजाइन को पूरा बंद कर दिंगे अब हमारे पास पाँच डिजाइन तहे जाएंगे ठीक यह? अभी तक छे डिजाइन थी अब इसको हम बिल्कुल भी नहीं वनाएंगे इसमें डालेंगे, चार चेन लेकि कर दिया इसको हमने बंद कर दिया ठीक है तो तीन डबल क्रोस के बाद एक चेन बनाएंगे हम इसी जगे तीन डबल क्रोस से बनाएंगे देखिए एक फिर से इसी जगे के बनाएंगे दो और तीन ठीक है यह देखिए तो इस तरीके से गले का से आ जाएगा अब फिर चेन लेकर इस वाली डिजाइन को बनाएंगे इस पूरी रो को हम ऐसी ही बनाएंगे इसकी अगली रो जब बनाएंगे न दस दस चेन लेकर जोईन कर रहे थे उसमें हम आपको दिखाएंगे क्या करना है देखिए हम यहां तक आ गए हमारे पास पांच डिजाइन रहे गई अब बापस हम चार चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, सबसे पहले तीन चेन बनाके यहां डालेंगे और एक डबल करो से बनाएंगे इस जगे ठीक है जो दस-दस हम चेन बनाके जोईन कर रहे थे न अब हमने लास्ट वाले में तीन चेन बनाई है और यहां पर एक डबल करो से बना लेंगे ठीक है अब इस रूप हमने complete कर लिया आप देखी फिर से हम चार चेन बनाएंगे एक दो तीन चार चार चेन बनाके इसको पकड़ेंगे इस तरीके से अब इसमें पहले हम दो डबल क्रोस्य बनाएंगे एक और एक दो डबल क्रोस्य एक चेन और एक दो तीन इस तरीके से हमने बनाना है दो डबल क्रोस्य एक चेन और तीन डबल क्रोस्य ठीक है फिर से देखे अब हम एक चेन लेकर इसको पकड़ेंगे इस तरीके से इसमें बनाएंगे तीन डबल क्रोश्या एक दो और तीन तीन डबल क्रोश्या एक चैन और तीन डबल क्रोश्या बनाएंगे एक दो और तीन इसी तरीके से हम पूरी रोप यहां तक कम्प्लीट करेंगे और फिर हम दददस चेन लेके जोईन करेंगे फिर दिखाते हैं देखिए हमने ददस चेन बाला फिर से बना लिया अब फिर से हमने चार चेन बना ली अब इसमें हम तीन डबल क्रोस से बनाएंगे ठीक है तो हमारे पास यह चार डिजाइन रह जाएंगी तो इसी तरीके से ह करने हैं देखिए चार चेन बना ली इसमें डालेंगे तीन डबल क्रोसय बनाएंगे फिर से एक चेन लेकर बाकि जो डिजाइन हमारे जैसी चल लेहें हमें बैसे ही बनाना है इसको हम से इसी तरीके से बनाएंगे तो देखिए इस रो को हम कम्प्लीट करेंगे पूरा और फिर अगली रो में हम दद्दस चिन लेकर इसको जोईन करते हुए यहां तक आएंगे जैसे हमने इस वाले इस वाले डिजाइन को बंद किया था ऐसी इसको बंद कर देंगे फिर हमारे पास चार डिजाइन रह जाएंगे देखिए हम यहां तक आगए है तो दस चैन लेकर यहां तक आगए अब देखिए फिर से हमने तीन चैन बनानी है और तीन चैन बनाके यहां पर सिंगल क्रोसा से जोईन करेंगे इसी तरीके से हमें डिजाइन को कम करना है इस त पदे पर जब आप लोग फंडे घटाना स्साइब करेंगे ताब आपके पहले आ जाए गा तो इस तरिके से एक डबल करोशें यहाँ पर बना ले ढआ लेंगे हम ठीक है त Steer एंगे यह तो आपके यह तरिके से हम डिजाइन को अपना कम करते जाएंगे तो गले का जो cutting है अपने आप आ जाएगी ठीक है आप हमारे पास यह 3 design है तो इसमें हम सेम तरीके से बनाएंगे 3 double crochet, 1 chain और यह 3 double crochet बनाएंगे ठीक है फिर 1 chain लेकर इस design को complete करेंगे इसी तरीके से पूरी row complete करने के बाद आगे हम आपको दिखाएंगे कि हमारा गला कैसे बनाएं तो इस तरीके से आपको गले की cutting दिखेगी तो अभी जब हम button पटी बनाएंगे तो इसका save बहुत अच्छा आ जाएगा हमारे पास 6 design है दिखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 आगे के साइट 6 design है ऐसा ही हम दूसरा बनाया है हमने पूह हम आपको रखके दिखा दे तो दोनों को count किया तो 12 design हो जाएंगी 6 इदर है और 6 इदर है तो दोनों को count किया तो 12 design हो गई अब हम back side में 13 design रखेंगे ठीक है तो ये back side है इसमें हमने 13 design रखी है आपको हम दिखा दे आप 90 chain डालें आपकी मुढ़े पर कोई भी फंदे नहीं गडाने है ठीक है तिर्फ हमें जो core pattern बनाना है जितनी आपको लंबाई रखने है उसे साबसे बना ले और इतना हमने बना लिया है तब आप लोग बनाना है श्टार्ट करेंगे तब आपको समझ आ जाएगा आप देखिए हम आगे वाले part को इस तरीके से रखेंगे इसमें सिलाई लगाएंगे और उसके बाद हम मुढ़े पर जितने भी आपको मुढ़े छोड़ने उतने छोड़कर नीचे fitting की सिलाई लगा दे सबसे पहले उपर का जोइन करें उपर वाले मुटे जोइन करें उसके बाद आपको जितने भी बाजू के लिए छोड़ना है उतने छोड़के फिर नीचे fitting की सिलाई दे दे तो हम सिलाई लगाने के बाद आगे आपको दिखाएंगे तो ये देखिए हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिए, ये simple है तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिए है और इतनी हमने बाजू के लिए छोड़ा है, इसमें हम full बाजू बनाएंगे, तो इतना हमने छोड़ दिया है, तो हम तिंग 6 इंच यह 5,5 इंच होगा 6 इंच होगा I think 10 डिजाइन हमने छोड़ी है यहाँ ते काउंट किया जाए तो यह 10 डिजाइन है और यहाँ पर हमने फिटिंग दे दी अब हम आगे आपको बटन पट्टी बनाना बताएंगे बटन पट्टी के लिए क्या करेंगे इतना आपको ओपन दिख रहा है इतना ओपन दिख रहा है एक डिजाइन ओपन दिख रहे है यहाँ पर हम बटन पट्टी बनाएंगे तो सबसे पहले इस जगे उन को जोइन करेंगे इस जगे उन को जोइन कर लेंगे हम करके एक चेन ले ली और इस जगे हम एक सिंगल क्रोश्या बनाएंगे बापत इसी जगे एक और बनाएंगे तो यह दो सिंगल क्रोश्या हो गई आप देखिए इसके पास में आपको यह लंबा फंदा देखेगा तो इसमें एक दो और इससी जो तेन, तेन सिंगल क्रोश्या बनानी और ठीक है फिर इसके पास में आपको यह लंबा फंदा देखेगा ईसमें एक डो और इस तीन, तीन सिंगल क्रोश्या बनानी है ठीक है? फिर यहां पर एक बना लेंगे बापत से चीज़े के दो और एक तीन जो आपको यह लंबा सा फंदा दिखेगा ना तो उसमें आपको तीन तीन सिंगल क्रोस है बनानी है इसमें भी तीन बनाएंगे एक दो और एक तीन इसमें भी तीन बनाएंगे हम यह 3 हो गई इसमें भी 3 बनाएंगे 1 2 और यह 3 3 सिंगल करों से बना ली ऐसे ही हम बनाते हो उपर तक लेकर आएंगे फिर उपर गले पर कैसे फंदे बढ़ाने बो हम आपको बताते हैं बनाते हो में यहां तक आगे नीचे से स्टार्ट कियाता है यहां तक आगे अब जो गले पर हमने फंदे घटाने स्टार्ट कियते हैं बहाँ पर हम आगे तो यहां पर हम 1 सिंगल करों से बना के देखे नीचे से स्टार्ट करके हमने 3-3 सिंगल करों से बनाते हो यहां तक आगे आप यहां पर गले का जो सेब देखे रहे ना मैं इसमें कैसे बढ़ाना ए है वह हम आपको बता दें तो इसमें क्या करना मैं दो दो single ग्रोश्या बनाना कि क्लिपकशा एग बनाएंगे इसमें जो आप को घ्रव छोटा लगे तो आप तीन-द क्तीन भीबना संकते हैं फिलाल तो हम दो-दो बनाएंगे क्योंकि हमारी उन मोटी है इस लिए इसका पीछे के साइड ऐक-एक सिंगल क्रोश्या बनाएंगे अभी हम आपको दिखाते हैं दिखिए इसमें डालेंगे हम तो कि स्क्राविर देखिए इसमें बना लए दो सिंगल क्रोषा दो इसमें बनाएंगे इस तरीके से में में दो फंदा आपको पास में देखे छोटास दिया लिए टो में बना ले फंदा बड़ा देखिए तो उसमें दो दो बना लिए देखिए इसमें दो बना लिए हमने इसके पास में जो फंदा है उसमें एक बना लिया अब इसके पास वाले में एक बना लिया आप देखिए यहाँ पर लंबा फंदा है तो इसमें एक और बनाएंगे जब आप लोग बनाना स्टार्ट करेंगे तब आपके समझ आ जाएगा इसको हम ऐसे ही बनाएंगे फिर आपको दिखाते हैं लंबा फंदा होगा उसमें दो बना ले छोटा फंदा है उसमें एक बना ले इस तरीके से गले पर फंदा बनाते हुए सिंगल क्रोसर बनाते हुए पीछे के साइड आएंगे और पीछे हमें क्या करना है वो हम आपको दिखाते हैं तो यह देखिए हमने गले पर यहाँ पर फंदे बना ली है अब पीछे के साइड हमें क्या करना है पीछे जो डिजाइन आपको देखेगी तो उसमें जितने फंदे हैं उतने ही बनाने जैसे 6 फंदों की डिजाइन है तो 6 सिंगल करों से बनानी है देखिए आई होप आपके समझ आ रहा होगा और आप लोग मुझे कॉमेंट करके जरूर बता है आपको मेरा समझाने का तरीका कैसा लगता है यह देखिए हम पूरा जितनी भी यह डिजाइन है उतने ही फंदे बनाएंगे अगर आपको फंदे ज्यादा लगे तो आप कम कर लें हर डिजाइन में एक एक फंदा कम कर लें ठीक है इस तरीके से हमने नीचे तक लेकर आना है पूरा नीचे तक लेकर आने के बाद आप हम first row complete होगे second row में देखे क्या करेंगे तो यह देखे first row हमने complete कर लिए second row में हम क्या करेंगे अब जितनी भी हमने single crochet बनाई है सब में एक-एक single crochet बनानी है पूरा नीचे से start करेंगे और पूरा उपर तक लेकर जाएंगे गले तक और दूसरे side तक नीचे तक लेकर आना है जितनी भी chain है हर chain में एक-एक single crochet बनाएंगे दो row जब हमारी complete हो जाएंगे तब तीसरी row में हम button के लिए hole बनाएंगे तो इस row को हम ऐसे ही बनाएंगे जितनी भी chain है हर chain में एक-एक बनाएंगे I hope आपको समझ आ रहा होगा आपनों मुझे comment करके जरूर बताएंगे आपको मेरा समझाने का तरीका कैसा लगता है ठीक है तो हम पूरी row इसी तरीके से बनाएंगे फिर आगे आपको दिखाते हैं तो यह देखिए दो रो बना ली है तीसरी रो में हम बटन के लिए होल बनाएंगे तो इसके लिए देखिए क्या करेंगे सबसे पहले एक chain लेकर और यहां पर हमने एक single crochet बना लिया है फिर्ष्ट वाली chain में डालके एक single crochet बनाएंगे फिर एक इसके पास वालें बनाएंगे तो दो हो गई तीन चार पाँच छे साथ और लाश्ट आठ आठ single crochet के बार एक दो दो chain ले लिए और दो chain छोड़के तीसरे वाली chain में डालके एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ फिर से दो chain लेकर और दो chain छोड़ेंगे इस तरीके से बटन के लिए होल बनाना है अगर आपके बटन बढ़े है तो आप 10 चेन दस सिंगल क्रोशा के बाद दो chain ले ठीक है होल बनाएं अगर आपके बटन छोटे हैं तो आप आठ चेन के बाद करें और आपके बटन बढ़े है तो 10 चेन के बाद होल बनाएं इसी तरीके से 8 चेन के बाद फिर से हम होल बनाएंगे तो होल बनाने के लिए सिर्फ 2 चेन लेनी है यह देखे दो बन गए है हमारे पास इस तरीके से हमने बना लिया उपर तक लेकर आगाए अब ऊपर देखिए जितनी भी चेने हर चेन में एक-ईक सिंगल क्रू से बनाएंगी इसी तरीके से पूरी रोह हम बनाएंगे देखिए पूरी रोह यहां तक हम लेकर आएंगे सिंगल क्रोशे बनाते हुए फिर अगली रो में हम फिर से एक सिंगल क्रोशे बनाते हुए यहां तक लेकर आना है यहां तक यहां तक हम आ गए देखिए यहां तक अब इस वाली साइट में हमने बटन के लिए होल बनाए है तो उसको कैसे कवर करने है वो हम आपको दिखाते हैं तो सबसे पहले हम आठ सिंगल क्रोशे बनाएंगे आपको बटन के लिए जो होल बनाया था इसमें हमें दो सिंगल क्रोशे बनानी है फिर से जितनी भी सिंगल क्रोशे हैं सब में एक एक बनाएंगे और जो बटन के लिए दो चेन लेके होल बनाया है उसके अंदर हमें दो सिंगल क्रोशे बनानी है ठीक है इसी तरीके से पूरी रोग कम्प्लीट करनी है फिर आगे आपको बताएंगे आगे क्या करना है यह देखे बटन के लिए होल भी बन गये हैं अब इसमें हम बटन लगाएंगे और फिर दिखाते हैं पूरा स्वेटर बन गया है अगर आप लोग बाजू देखना चाहते तो मुझे बहुत सारे कॉमेंट करें और बहुत ही प्यारा डिजाइन है मुझे बहुत पसंद है आपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके जरू बता है अब मैं आपको मिलती है अगली वीडियो में बाई